Hello students, all of you, open your English reader book, page number 18 and the topic is a house for hippo, chapter 3, so let's start, one day hippo said, all my friends have houses, I should also have a house, hippo, all of you know, hippo, hippopotamus, तो एक दिन, hippo ने कहा, कि सब के पास, मेरे सारे दोस्तों के पास, घर है, पर मेरे पास एक भी नहीं है, तो मुझे एक घर बनाना चाहिए, तो I don't know how to make a house, तो hippo को ये पता नहीं था, कैसे घर बनाते हैं, तो I will help you, said sparrow, sparrow ने कहा, ठीक ये कोई बात नहीं, मैं तुम्हें पता दूँगे कैसे घर बनाते हैं, there is your house, sparrow ने ये कहा, क्या कहा, वहाँ पे तुम्हारा घर है, किसके उपर, एक ट्री के उपर, जो nest था, वो nest किसका था, वो sparrow का था, तो sparrow ने कहा, कि वो तुम्हारा घर है, जाओ, तो hippo slowly climb the tree and jump into the house, hippo ने दिरे-दिरे tree के उपर climb किया, climb का मतलब जांते हो, चड़ना, तो वो tree के उपर चड़ गया और jump किया, kood गया, jump का मतलब kood न, वो nest के उपर, kood पड़ा, तो क्या हुआ, cross, cross means, toot न, वो तूट गया, वो nest था, वो तूट गया, hippo was on the ground, जब ने स्टूट गया, तो hippo ने, hippo का क्या हुआ, hippo, hippo, ground में आकर गिर पड़ा, then I will show you, I will say you how to make a house a rabbit, तो rabbit वहां पे था, तो rabbit ने कर ठीक है, कोई बात नहीं, मैं तुम्हें बताऊं क्या, कैसे घर बनाते हैं, तो उसने क्या क्या, he dog a big hole, dog means, खुदना, वो एक hole क्या, कहाँ पे, एक ground पर, in ground, ground में उसने एक hole क्या, और this is your house, said rabbit, rabbit ने क्या देखो, ये जो hole है न, ये मिट्टी में, जो ground में जो hole है, ये तुमारा घर है, तो हिपो ने क्या गया, उसके अंदर भी जब गया, कुछ पड़ा हूँ, सुहल गया उपर, he got stuck, stock means, क्या है, वो अटक गया, वो ना धी तर जा पया या, अंदर जा पया या, ना वो बाहर आ पया, वो बीचों बीच ही, वो, क्या हुआ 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 वहां उसी रस्ते में एक एलिफेंट जा रहा था, एलिफेंट तो जानते हो ना, वो जा रहा था, उसने क्या क्या हिपो को पकड़ कर बाहर खींचा, pulled, pulled means खींचना, उसने खींचा, then I will tell you how to make a house set elephant, एलिफेंट ने का, ठीक है, मैं तुमारे लिए एक घर बना दूँगा, यज फिर तुम्हें मैं बता दूँगा केशे घर बनाते हैं, तो चलो मैं तुम्हें सिखाता हूँ घर केशे बनाते हैं, ये किस ने कहा ये, एलिफेंट ने कहा, a house would have a strong fall, no, no, said giraffe, a house would have a high root, एलिफेंट ने कहा, एक घर तुमारे लिए जो पर्फेक्ट घर है, वो कैसा हो वो फ्लोर strong होना चाहिए, बट जिरफ ने कहा, no no, a house should have a high roof, high roof means बहुत उंच्चा सच्छात होना चाहिए, बहुत उंच्चा, then no no, said snake, a house should be long enough, snake ने कहा, no no, वो घर बहुत लंबा होना चाहिए, strong floor, said elephant, high roof, said giraffe, long enough, said snake, तो elephant ने कहा, strong floor होना चाहिए, giraffe ने कहा, high roof होना चाहिए, snake ने कहा, long enough होना चाहिए, hippo went away, इन्हें अगर, hippo को बहुत जर से गुस्सा आ गया, किमकि तब तक उसके लिए, एक छोटा सा घर भी नहीं, बना, किसी ने भीम नहीं बना पाए, तो वो गुस्से में आकर क्या गया he came to the river, वो river के पास आ गया, river का मतलग तो जाणते हो न, नदी, वो नदी के पास आ गया, hippo jumped in, jumped in means, किसके वो अंदर कूद गया, वो river के अंदर, वो नदी के अंदर कूद पड़ा, then the river was just its size, actually वो जो river का size था, उसमें hippo बहुत आच्छे से रह सेकता था, it had a strong floor, क्योंकि river, उसका जो floor, वो strong था, then it was long, वो बहुत लंबा था, river तो बहुत लंबा होता है, तुम सब जानते हो, it had a roof, as high as the sky, and इसका, तो कोई भी कभर उपर नहीं है, न, तो इसके, उसलिए उसका जो रूप है, वो बहुत लंबा, as the sky, sky की तर्ब, sky की जितना ही, वो लंबा था, then happily, hippo splashed around in his house, hippo splashed around in his house, means, वो जो रिभर था, वो रिभर ही उसका घर था, घर बना, तो hippo ने क्या तिया, splashed, तो बक्चों तुम सब कभी, पानी को पानी को पत्थर फेके होगे, तो जब पत्थर फेकते हो, तो केसा होता है, पानी में थोड़ा से आवाज आती है, और वो पत्थर फेकने से, चारो तरब ऐसे, पानी छोटे-छोटे बूंदे जैसे उपर निकल दे है, तो वैसे ही, जब उसने पानी के अंदर कुद पड़ा, तो वैसे ही, साउंड, एक छोट, बहुत जोर से साउंड हुआ, और चारो तरब पानी, चारो तरब स्प्राक्ली मुण सेस्प्रान नग्सिसे भानी, हैसे पानी, कि ङ्वीघ न तरब त्लब तबॉर तरब श्यूर्ड तवल प्स को सब्लान बार्क्ते है, तो चारो तरब धर से समाझ पानी प toutesन पन् एल स्टूवेमी पर सानी आहः प्स्ता है, तो एक जूफ बहुत रहो 30 चारो सेजऑ